है दोस्तों स्वागत करता हूं आपको इस नए वीडियो में तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग आज फिर एक टॉपिक उठाए हैं उसी के बारे में बाते करेंगे तो वह टॉपिक रहेगा हमारा रीबर पर किस चीज़ पर रीबर जिसका इंदी होता है नदी तो नदी क है उसका जो लंबा एक मतलब की चैप्टर बन जाता ठीक है सो एक वीडियो में आपको बोरिन लगने लगेगा सो वीडियो को लाश्ट तक देखना एंड चैनल पर नाइव हो तो सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आगे भी आपको जियोलोजी से समंदित इसी टैप की सबसे पहला चैप्टर जो है इस चैप्टर का नाम है हमारा नदी एवं उसके भूब ज्यानिक कारिया जैसा कि मैंने सिलेबस बताया था बहुत से लोगों का कमेंट आ रहा है हमारे पास कि सर जी बताए कि इसका सिलेबस क्या है तो मैं आपको बता दो कि सिलेबस इसी पर कभी आज तक इसका जारी ही नहीं हुआ है आप बोल सकते हो पीछला क्यूशन बैंक आया हुआ है तो उसको में आपको जब इक्जाम आपका नियर आजाएगा नो तो मैं वह कटा दूँगा ठीक है अभी यह त्योरी आपको जनना जरूरी है तभी आप क्यूशन एंच करते हैं एंड जाइस से जैसे उसका आएगा आगे हम लोग इसके बारे में बाते करते चलेंगे तो देखिए पहला मतलब क्या दिया रिवर एंड रिवर एक्षान के बारे हम लोग के बाते करना है ठीक है तो रिवर एंड रिवर एक्षान यहां पे हम लोग देखिए आगे कि कीवचन मंबर वन हमारा क्या कहता है कि नाधी के नाधी के विकास करम में नाधी पर्दन चक्र का मतलब वरणन करना सबसे पहले आपको discuss the development of stage of the river पहले पढ़ना होगा development river नदी का जो विकास हुआ वो किस परकार से पहले नदी का विकास हुआ उसके बाद आप पर दन के बारे में जनेंगे ओके नदी का जो चैप्टर हुआ उसको समझने से पहले आपकर समझना होगा वर्साजल भूस अधाल पर निचले निचले आस्थानों की वह बहने का प्रियास करता है ऐसा होता है जब भी बारिस होता है तो जो भूस तया यानि प्रिस्भी का उपरी सता है उस पर जगा पर पानी क्या करता है बहने का परियास करता है और बाते चला जाता है यह दिढाल मंद हो यानि कि क्या धलान धीरे धीर हो मतलब कि इस टैप से ढ़लान ऐसा ड़लान गाल सीमपल सा ड़लान तो वहाँ पहले से ही परवा के लिए चैनल अगर नई हो तो पूरे सम जो पानी होता है वह पूरे ढाल पर बिश्तिरित चादर के रूप में नीचे की बरबाता है जैसे मैं आपको एक फीगर बताता हूं पहले जैसे कि एक माने इस टैप से क्या है धलाना है जो की बीच में मतलब ऐसे करके नई है डाइरेक्ट है ठीक है तो इस पर पानी आएगा यह पानी माने लिजए पानी तो पूरा इस फैलते हुए ब्राबर सता से होते हुए इसे काटते हुए आएगा ठीक है उसके बाद क्या होता है कि निचले एक यह बाता है एक रूप में चादर बाता है और उस परकार से जो अपरदन होता है उसे हम लोग प्रचालन काते हैं क्या कहेंगे प्रचालन या स्लोप वास काते हैं उसके बाद कुछ समय बाद बहता हुए जल ढाल की मीटी को काट कर परवाह के लिए छोटी-छोटी अलग-अलग यह नाली टैप के बना है जिसको ग्लीज करते ठीक है इस परकार की अनेक छोटी शरीतान है आपसमें मिलकर एक बड़ी शरीता निर्मित करती है क्या करती है मतलब कि छोटे छोटे जो है यह बन बन कर और क्या बना देता है बड़ी सी सरीता यानि कि बड़ी सी नादी का निर्मान करते हैं अब देखिया भी क्या हो रहा आगे कि अनेक सरीता आपस में मिलकर एक नादी को जनम देती है मतलब सरीता ऐसे भी नहीं बोल सकते और सरीताया नदि काहीं रूप है लेकिन नदी काहीं परयावाची होता है then अनेक सरीताया मिलकर करती है नदी को जनम रही है तो आपको दोन जिल काहीं कि नदी का बनती है स्के एतिरिक्ट नदियां जीलों से तथा हीम रि ness उसे पिखलने पर भी निर्मित होती है जैसे कि और बाकी नदी की अगर बात करें तो जहां पर बर्फ का बंडार है तो क्या होता है कि वहां पर गर्मी होता है तो बर्फ पिखल कर और नीची आकर नदी का जनम देता है जिस नदी में जल सदेव हर रितू में बहता रहता है उसे सदा नीरा काते हैं क्या काते हैं सदा नीरा मतलब कि वैसा नदी जिसमें चल जो पानी है हमेशा बारों मन्थ जो होता है हर रितू में बहता रहता है उसे सदा नीरा काते हैं ठीक है क्या कहेंगे सदा नीरा स्सधा निरा उसके बाद और जो सुष्ड रिट्वों में सुक जाती उन्हें आसदा निरा काते हैं यसे गर्मी के समय आगया तो पानी सूग्या नदी में और बाकी हरमोन समय हो तो इससे औस सदानी रहा करता है श्थाय नदी उसके बाद आगे जिस नदी से होकर बाती है मतलब और नली टाइब के बना उससे घाटी काता है क्या काता है घाटी प्रारम में घाटी अंग्रेजी अक्षर भी के समान तथा खड़े नालो वाली होती है इसके बाद घाटी के पर्स वह कम ढ़ाल वाले हो जाते हैं अंत में तो घाटी चिछली और चोड़ी हो जाती है जैसे कि नदी आया ऐसे आरे एक बाइक ऐसे मुझ ज अजाते होते हैं ऐसे फिर चोड़ा हो जाइगा ऐसे ठीक है उसी चीज़ को यहां पर बताए उसके बाद इस अधिकान नदिया अंतता समूद्र में ही परवाहित होती है मतलब कि जो सिंपल जितना भी नदिये कहां पर जाएक पर थो दो दो उद्गम स्थान की उपर पर और ही होना चाहिए नदी की लंबाई में हर बिंदू की उचाई दर्साने के लिए वाले आले की चित्रों को परिष्य दिगा काते हैं ठीक है अब देखिए एक फिगर यहां पर नादी अपर दन चक्र के बारे में थोड़ा से बता दिया नादी का विकास हम लोग पढ़ लि सब्सक्राइबरों में भी भाजित किया जा सकता है और यह नदी मतलब की काब 무 सकते हैं कि आवस्ता है तो पहले को उसके बाद प्रारंभीग में नादी उबढ खाबर परववतिय चेट्रह नादी गी सब्सक्रादीोग को होते हैं ठीक है और नदी द्वारा ओखनन जो का कटिंग होता है मतलब नीचे की और कट लगाना वह अधीक हो जाता है और जो ज्यादा डीप नदी होता है उसमें घाटिया निर्मित होती है तो तंग गहरियक होता है घाटियों को नदी महाखंड या गंभीर खंड के नाम से भी जानते हैं परिष्यदिका के ढाल में आकास्मिक परिवर्तन होने के कारण जल परपात उसके बाद च्रीप्रीका और सोपानी पात इत्यादी का निर्मान हो जाता है यहां पर इस फिगर के मादम से यहां बताया गया है कि किस प्रकार से भी आकृति बनता है देखिए अल्रेडी उधर से एक नदी आ रही है है और इधर से आकर यह मूढ गई पानी लेकिन पानी का परवाह के चलते है इसका उल्टा बता रहे हैं हम एक सेकंड देखिए इस टेप से यहां पर एक नदी ऐसे जा रही थी अब क्या हुआ कि पानी इस तरीके से जैसे ही कटा तो आरे साइस में होता है तो भी अकर देख सकते हैं यहाँ पर भी अकार आपका बन जा रहा है बहुता है उसके बाद तरुणय वर्ष्था में क्या होता है कि नदी पाहाड़ी अंचल में ही बाती है झाल अधिक होने कि कारण वा परवा भी तेजोता है अब औखनन किरिया भ बढ़ते हुए दूसरी नदी में मिल जाती है अब देखिएगा तो एक नदी दूसरी नदी में मिला तो जो उस जगह का बिंदू होगा जैसे एक नदी यहां पर और एक नदी यहां पर बिंदू यहां पर बना तो इस जगह का जो बिंदू बोल सकते हैं इसको यह बिंदू के पानी दूसरे-दूसरे नदियों परवाईत होने लगता है कि इस संपूern किरिया को क्या काता है नदी ही अपरन बोलते करना मतलब कि नदिया फ़िए चोरी ओ गया ऐब रित नदी के निचली घाटी का होता यह होती है सुक जाती है और भाग को कि इस भागों को काफी दूरी वात मोसने बात दर्रा क्या बीदते वात ज्रायानिकि वाइनड गया रह सब्या कीत्र किरी चीट्रे में सप्रिस्ट किया हुआ हो जैसा कि कि मैंने यापको दिखा यह पर यह भिंद है इसे नदी और अप withdrawal ढोले उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं आगे कि भारत में सरसोती नदी का लुप्त होना नदी अपहरन का उत्कृष्ट दारन है सरसोती नदी लुप्त हो चुकी है ठीक है गंगा की सहायक नदी भागी रथी कोशी की सहायक नदी अरून है इतियाद इसी प्रकार से अफ्रीत उतना बहने का गुणनी होगा उसमें नदी भार जलोड शकू और जलोड पक्खी के रूप में निछेपित हो जाते हैं घाटी पार्सव के ड़ाल में कम हो जाते हैं तथा घाटी चोड़ी हो जाती है बाड के कारण घाटी के दोनों और बाठकरीत मैदान बनते हैं इस कंप्लिट वक्राकार मार्ग में बहने के कारण वक्र के अवतल भाग में उतल भाग की अपेक्षा अधिक वेग होता है अता अवतल भाग में अपर्दन भी अधिक तेज होता है यह चित्रद्वारास परस्ट किया जा चुका है नीचे वाले में अवतल भाग में निरंतर परदन तथा उतल भाग में नीचेपन के कारण वक्र का एक भाग पास यानिकी कुणडली क्ली का मतलब लूप होता रूप में ले लेता है सभी पास कुणडली कि संक्री व्यवा अब पर मिथut हो जाती है और नदी सीदा मारह अनुशरन करने लगती है पास कुंडली वाले भाग में परवाब बंद हो जाता है और वह जील का रूप ले लेता है उसे चाड़ जीलिया चाप जील काते हैं देखिए इस टैप से चाड़ जीले चाप जील का निर्मान ऐसे यह सीधा है आने के बाद टेणा मेडा हो गया यही नादी फिर ऐसा हो गय गया मतलब कि यादा दिल्ली यादा कलकत्ता जा रहा है उसके बाद यह अलग हो गया और फिर यह कि आऊ जाएगा जील का निर्मान हो जाएगा इस टैप से पूरा फिगर असपस्ट किया हुआ है चाड़ जील उसके बाद बृधा वस्ता था था लास्ट फेज इसमें दे दिदा वस्ता में कम गारा होता है यह अरुनादी परिष्यदी का लगभग अपरदन के चरमस्तर के समांतर और उसके पास होती है अंत्ता नादी समूंद्र में मिल जाती है मुहाने पर डेल्टा या जवारनाद मुख जिसको एस्टारी काते हैं कर निर्मान हो जाता है समूंद्र में विशर्जित हो जाती है समझ भागया और इस जवारनाद को मुख करते हैं लेकिन नदी के सांथ समूंद्र में विशर्जित होने पर मुहाने पर निशेपन होता है नदी अनेक धराओं में विभाजित हो जाती है इस परकार तिर्भुजाकार डेल्टा का न पर खतम होता है देखे नदी के इस विकास क्रम को नदिये चक्र बोलेंगे क्या बोलेंगे नदिये चक्र और इस अनुरूप अपर्दन क्रम को अपर्दन चक्र मतलब की विकास क्रम फास्ट में देखे और अपर्दन चक्र अभी देखे पांच प्रकार के तो इसको परदन चक्र पुना प्रारम होता है इसे पुनार यूवन कहते हैं कभी-कभी प्रोड़ावस्था की विशर्पित घाटी की पुनार यूवन के कारण गहरी हो जाती है इस परकार की गहरी विशर्पित घाटी को अध्धाकार्तित विशर्प कहते हैं जैसे भेद दर्सी कीधार घाटी बनती है लेकिन आप पुनर्यूवन की परतीत हो सकती है ऐसी स्थिती में सिलियों की संख्या पुनर्यूवन और अपर्धन चक्र दोनों की संख्या होगी इस चीज में आपको समझ माया नदी के बादा में पहला कि नदी क्या है और उसके बाद नादी कि हमगे विकास पड़क बीकास यानि की निर्मान किसे पर कर सभगा और फिर ऐसे डी Is और पर नलृज निलोट किया है कटाव किस्ट टेप से करता घाट कैसे बनता है यह सारा कोछ उसके बाद में records तो कीशन के बारे में बात करेंगा अभी मैं बतातू कि आप लोग के पहला कीशन कुमालीज़ीं नोट करना तो काफी सारा कॉंटेक्ट आता है कि इसका PDF हमें कैसे मिलेगा PDF के लिए मैं बता दो कि डिस्क्रिप्शन बोक्स में वहां पर इंस्टा का फिकर दिया हुआ और सब्सक्राइब अपुए अट प्र लूगत नहीं से कमसे कंसे फॉलोग कर दो तो यहां पर मैं मैं बता दूंकि अगर पीडेफ चाहिए तो इस पर वाट्साप करके और पीडेफ सेंड में आप बोल सकते हो ठीक है कि इस पर समझ मां गया जो कि डिस्क्रिप्शन में भी यह अल्रेडी मेरा दिया हुआ है कॉंटेक्ट समझ मां गया चलिए सेकेंड को पड़ता है कि उचनकु नदि के भू बैग्निक कारें की और वहां की जल्वायू और जब जितना था उसPERडिनेंट है उसके बाद नदी के वेग और छेत्र में उपासित सिलाओं के अनुरूप नदी दवारा अपरदन होता है मतलब कि वहां पर किस प्रकार की मिट्टी है किस प्रकार के पत्थर है उसके अनुरूप नदी का अपरदन होता है अपरदित पदार्थ मतलब कि बाहकर समुचित इस स्थितियों में निछेपित होता है। इस प्रकार नदी के तीन मुख्य भूबग्यानिक कारे कावित तीन प्रकार है पहला अपरदान दूसरा परिवाहन और तीसरा निछेपन तो पहला चीजा मिंशका पढ़ना होगा अपर दन उससे पहले यहाँ पे दिया हुआ है नदी म टुकड़े बाते हैं तो क्या होता है नदी में जल और उसके साथ कुछ पथर के टुकड़े स्टॉप से बाधते रहते हैं इनके रासायनिक के साथ रशानिक किरिया करके उन्हें घोलने में समर्थ हो जाता है मतलब कि छोटे-चोटे पत्र के टुकड़े को आपस में भी घोल सकता है और उसमें जो भी खनी जोगा उसे भी घोल सकता है इस परकार रशानिक रूप से अपगाटित पदार्त जल में बिलय होकर बहने ल दोने लगते हैं यह सेल्खंड आपस में तथा का घाटी के तल एवं पार संसे भी टकराते रहते हैं Aपस में टकरा टकराकर एक कंड और छोटे होते हैं इस किरिया को संप घर्शन काते हैं समझमा आगे दिया इन खंडों के तल और पार्शो के सेलों से टकराने पर सेल तूटते और होते हैं इस प्रकार गर्षन द्वारा परदन की किरिया को अब घर्षन करते हैं नदी में जल परवा के समय भौवर उत्पन होती है क्या होती है इस प्रभाव से जल बृताकार रूप में घुमता है यह बृत घुमते हुए धीरे-धीर आगे बढ़ते हैं इसको कैसे बहुते हैं इस टाइप से ऐसे वाला जल के बृताकार भर्मन के साथ ही उसमें उपस्थित सेल खंड भी तल के सेलों पर बृताकार घुमते हुए टकराते हैं इनका परभाव गहराई के साथ कम होता जाता है इस प्रकार बृताकार गर्त बनते हैं यह गर्त नीचे की और संक्रे होते हैं इन गर्तों को जलज गर् संकी ज्वलंत परमान इस प्रकार विभीन किरियाओं का से अपर्दन होता है समझ मागया अपर्दन होने का यह रिजन था अपर्दित पदार्थ आपस में टगराते हुए बाते रहते हैं निरंतर पर वापर यह गोलाकार और अत्यंत छोटा हो जाएगा नदी की अपर्दन सेलों के संगटा नेमसं रचना तथा नदी जल में विद्द्यमान घुलित-पदार्थ की प्रकृति और मात्रा पर निर्वर करता है जो परदन था ठीक है उसके बाद होगे हम लोग का उसके बाद क्या है परिवाहन तो देखिए थोड़ा सा परिवाहन के बारे में यहां जो है नदि में मुखेता चार परकार से परिवर्थ होते हैं परथम कुछ पदार्थ घूलित रूप में परिवाहन होते अब दो और पेट रहते हैं और नहीं नीरंतर लुड़कते हुए आगे चलते हैं मतलब चार ता 4 जैसे है ठीक है कि इस विधी में सैल lot blame उछाल ìढ़ते हैं इस वीधी को उत परिवर्तन कहते हैं पाले की छोड़ परिवहन की सेश वीधियां बल्कृत हैं तथा परिवहन जल के द्रोवचालन पर भाव के कारण होता है किस नदी की नदभार परिवाहन की छमता जल के परिवाहन जल के द्रव चालन परभाव के कारण होता है किसी नदी की नदभार परिवाहन की छमता जल के वेग पर निर्वर करती है इसी परकार परिवहित सेल खंडो की अधिकतम साइज भी वेग परी निर्वर करता है नदी क परिवाहन की चम्ता 32 गुना अधिक्ताम साइज वाले खंड परिवाहित नहीं हो पाते हैं उसके आगे ही कि सबसे छोटे कॉन अधिक्ताम दूरी तक परवाहित होते हैं अथा परिवाहन दूरी कॉनों के साइज पर काफी ज्यादा मतलब निर्वर करती है यह जितना छोटा साइज रहता है उसको उड़ने में बाने में बहुत ज्यादा है मिलता है इसी परकार गोल अकार वाले कॉन अधिक सरलता से अधिक दूरी तक परिवाहत कर सकते हैं मतलब कि जैसे एक होता है एस टैप के पदार और एक गोल तो कॉन ज्यादा इस परवाहित होगा मामुली स सेलकन का आकार और साइज के अनुसार बेवसित होते हैं इस सवस्ता को छटाई काते हैं इसकी अतिरिक परिवाहन के साथ साथ चोटे कौन और अधिक गोल हो जाते हैं मतलब कैसा भी कॉन रहें जाने के बाद गोल कभी देखिए का अगर पत्थर के आपका टुकड़ा मिले बहुत चिकना रहता है और प्लस में गोलाकार अंडागार आपको मिलेगा ताकि उसको परिवाहन में आसानी मिले नदी के वेग में कमी होने से उसकी परिवाहन चमता घट जाती है इस प्रकार नद भारकांस परवहित नहीं हो पाता है यह नदी तल पर निछेपित होता है इसको है उसको परिवाहन के चमता जब घट जाता थाई लें लेकिन परिशेदिगा की परवन्ता की कमी नदी के जल की आयतन के कमी नदी के घंधि की आकार में परिवर्तन नदी पाथ में और प्रोद इत्यादी पर मुख कारण है ठीक है मैं स्वीड में बोल रहा हूं इसका मतलब यह नहीं कि इसको समझाने में आपको प्रूलम है इसलिए इसको कि जहां पर अंडरलाइन कर रहा हूं उस इस पर ध्यान जाना चाहिए आवाज के साथ साथ यह मकसद है मेरा जब नदी पहाडी छेतर से निकलकर मैदानी छेतर में प्रवेस्ट करती तो धाल की प्रवनता अकास्मिक परिवर्तन पर उसका घट जाता है जासे अधिक उपःस्थित पडार्त Täec कास्मात संकू के रूप में निछहपित हो जाता हैं इन संकू ओओं कोॉड़ संकू काते हैं कम ढाल वाले संकू चोड़े को जलोरख हो जाता है परिवहित जो पदार्थ है इस प्रकार निर्मित निछहप में नदी की धारा अनेक सखावा विभाजित हो जाती हैं ऐसी नदила ड कोा नदी कहते हैं नदी उसके बाद बार आने पर नदी का पानी घाटी की सीमाओं पर पूरे विष्टीट खेत्र में हो कर परवाहित होता है लेकिन गटने पर पानी का आयतन जो है और वे दोनों क्या होता है घट जाता फर्ता परिवहित पदार्त बिस्तित शाट्रमण नि शापीत हो जाता है इस प्रकार निशैप जिसagnे निर्मीत होता है उसे बाढ़ कrılar मेदान कहते और बार सीमा पर कई पर कई बार नदी के समानतर निशेप के मेर जैसे अकार बन जाते हैं तो इन्हें प्राकृतिक तटबंद कहते हैं क्या कहते हैं प्राकृतिक तटबंद जैसा बोल सकते हैं उसके बाद कितना है और थोड़ा देख लेते हैं छोटा सा ही है तो क्या काते हैं प्रात्विक तट बंद काते हैं उसके बाद इसी प्रकार नदी समुद्र में परवेश करने से पहले लगबक समुद्र तल पर परवाइत होती है अत्ता उसका विए इतना कम हो जाता है कि वह बहुत सुक तिर्भूजाकार निशेव का क्या बलते हैं डेल्टा अब इसवाल आते हैं घाटी जो होती थी घाटी की सगार की भी अब डेल्टा की सगार की तो तिर्भूजाकार इसागी तो क्या बलेंगे डेल्टा उसके साथ अब परदन नदी घाटी को चोड़ा और गहरा बनाने क करता है क्या करता है आप पर्दन दौरा नाधी तल के गशहरे होने की सीमा समयनीता शमुद्वे तल की गहर ही किसे पर्दन का च्रम उस्थ बोड़ सकते हैं बेस लेभल ओफ अफ Erosion । नदी परवाँ अपरदन और निछेपन के सारे संतूलन की श्थिति का निर्मन करता है उस इस्थिती में नदी जो है ठीके ना परिषदिका का धाल इतना बड़ा हो जाता है कि समस्तुर्जान नदभार के परिवार नमें समापत हो जाती है और कोई अपर देन या करिपाते नीच करो ईसी नादी को परबॉदित नादि काते हैं वैसे एस इस ही वह से जो है इस श्थिति ने में आने में नदी को बहुत समय लगता है और अनेक भूहल चलो द्वारा नदी परवाकिया कस्मिक परिवर्थन की कारण वही इस्तिति नहीं पहुच सकती है तो दोस्तों यह रहाई यह चेप्टर आज का यह खतम हो चुका है एंड एक बार फिर से मैं रिपीट करना चाहता हूँ कि अगर आप इसकी पीडियेफ लेना चाहते हैं तो इस पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं समझ में आ गया एंड अगर इस पर प्रोब्लम है तो आप amt.kumar.351 मेरा इंस्टा आईडी है सब कोशी स्मॉल में ठीक है आप इस पर समेश कर सकते हो ठीक है और बेस्ट एंड लेट्स डू सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्यू